Hi friend, welcome to Game of Inning. आज की इस वीडियो में हम काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग अपडेट्स के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं समर स्लैम के बारे में। नहीं नहीं जो हो चुकी है उसके बारे में नहीं, WWE ने समर स्लैम को लेकर बहुत बड़ा अनाउंसमेंट कर दिया है। कल रात में शॉर्ट वीडियो में अपडेट दे चुका हूं, बट ब्रीफ में यहाँ फिर से कवर कर देता हूं क्योंकि वो शॉर्ट वीडियो डलते ही दम तोड़ दिया। WWE ने रेसलमेनिया की तरह समर स्लैम को बड़ा बनाने के लिए SummerSlam 2025 को दो नाइट के इवेंट के तौर पर अनाउंस कर दिया है, जो कि सेकंड और थर्ड अगस्त 2025 को होगी मेट लाइफ स्टेडियम में, जहां पे रेसलमेनिया जैसे बड़े इवेंट ऑलरेडी हो चुके हैं। वहीं इसके साथ साथ SummerSlam 2026 भी दो नाइट का इवेंट WWE ने अनाउंस कर दिया है, जो कि फर्स्ट और सेकंड अगस्त 2026 को होगा। मतलब कि बैक टू बैक दो साल आने वाले समर स्लैम हमें दो नाइट के इवेंट के तौर पर दिखाई देंगे। WWE की तरफ से अनाउंस हो चुका है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं Viking Raiders के बारे में। भाई ये टैग टीम पिछले कुछ टाइम से WWE में नहीं दिखाई दे रही है। अब जितना मुझे याद है तो शायद इनमें से कोई एक सुपरस्टार इंजर्ड हुआ था, शायद एरिक इंजर्ड हुए थे, उनके बिना फिर कुछ टाइम आइवर ने परफॉर्म भी करा, बट वो भी गायब हो गए। अब इनको लेके अपडेट ऐसी आ रही है कि ये टैग टीम जल्दी मेन रोस्टर में रिटर्न कर सकती है, वो भी वॉर राइडर्स के नाम से। अब पहले से ही WWE के पास इतनी सारी टैग टीम है, उनको मौका नहीं मिल पा रहा है, और अब ये टैग टीम वैसे भी WWE ने इस टीम को लेके खूब जोर लगाया है, बट कुछ खास ये टैग टीम दिखाई दी नहीं है, ना कुछ खास कर पाई है। कई बार तो नेम भी चेंज हुए हैं इस टीम के, और एक बार फिर से नाम चेंज करके रिटर्न करने वाले हैं। देखते हैं क्या होता है इनका, क्या नहीं होता है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं Wrestlemania 41 के बारे में, जो कि 19 और 20 अप्रैल 2025 को होगी। इस रेसलमेनिया से जुड़ी एक इंसेन अपडेट निकल कर सामने आ रही है। इसको होने में अभी काफ़ी टाइम है, और इसकी जो प्री सेल टिकट है वो शायद 23 अक्टूबर 2024 से, और टिकट सेल स्टार्ट हो रही है 25 अक्टूबर 2024 से। बट आपको बता दूं Wrestlemania 41 में रिंग साइड फर्स्ट रो की टिकट का प्राइस $50,000 है बोथ नाइट के लिए। वहीं सेकंड और थर्ड रो जो है रिंग साइड की, उनके प्राइस हैं $30,000 फॉर बोथ नाइट। ये प्राइस वाकई इंसेन है, और आप देखिए सेल स्टार्ट होते ही ये टिकट ऐसे ही सोल्ड आउट हो जाएंगी। वहीं आपको बता दूं प्रीमियम टिकट के भी $6,500 से लेके $18,000 तक प्राइस हैं। तो वाकई ये प्राइस बहुत ज़्यादा है WWE की तरफ से। लेकिन हाँ देखिएगा टिकट ऐसे ही बिकेंगी जब ये इसकी सेल शुरू होगी। नेक्स्ट बात कर लेते हैं सेथ फ्रीकिंग रॉलिंस के बारे में। Seth Rollins WWE के बेहतरीन सुपरस्टार में से एक है, इस बात में कोई शक नहीं है। Seth रॉलिंस इस टाइम WWE एक्शन में नहीं दिखाई दे रहे हैं। अब Seth रॉलिंस को लेके अपडेट सामने आ रही हैं। Seth Rollins Money in the Bank 2024 में नहीं दिखे थे। SummerSlam 2024 में Drew McIntyre versus CM Punk के बीच हुए मैच में Seth Rollins as a guest referee के तौर पर दिखाई दिए थे, जहां सीएम पंक ने Seth रॉलिंस पर अटैक भी करा था। उसके बाद कहा गया कि Seth रॉलिंस इंजर्ड हैं, इसलिए एक्शन से दूर हैं। अब उनका रिटर्न को लेके तो अपडेट नहीं है, बट हाँ बताया जा रहा है कि WWE next year Seth Rollins की डॉक्यूमेंट्री बनाने का प्लान कर रही है। हालांकि डेट वगैरह इससे रिलेटेड कुछ नहीं आया है। सेम वैसे ही जैसे कि हाल ही में विंस मैकमैन की डॉक्यूमेंट्री आई है, ऐसे ही Seth रॉलिंस की डॉक्यूमेंट्री आ सकती है, जिसमें Seth रॉलिंस से जुड़े काफ़ी शॉकिंग चीज़ें सामने आ सकती हैं। ऐसा होता है तो शायद से Seth रॉलिंस के फैंस काफ़ी पसंद करें इस डॉक्यूमेंट्री को। वहीं SummerSlam 2024 के बाद के रॉ के एपिसोड में ट्रकनोमा ब्रॉन्सन रीड ने Seth रॉलिंस पर बुरी तरह से अटैक करा था। उसके बाद से Seth रॉलिंस WWE में नहीं दिखाई दिए हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं रोमन रेंस और आने वाले स्मैकडाउन के एपिसोड के बारे में। जैसा कि रोमन रेंस और कॉडी रूड्स दोनों ही स्मैकडाउन के इस एपिसोड में होने वाले हैं। वहीं लास्ट वीक सोलो सिकोआ नहीं दिखाई दिए थे, बट हाँ इस एपिसोड में उनके भी होने के चांसेस नजर आ रहे हैं। अब हो सकता है कि रोमन रेंस और कॉडी रूड्स की तरफ से इस मैच में कोई बड़ी स्टिपुलेशन ऐड करी जाए या डिमांड करी जाए, जिससे टामा टोंगा और टांगा लोआ को बैन करा जा सके इस मैच से। अब हो सकता है कि ये खुद निक एल्डिस कर दें और इस तरह की कोई स्टिपुलेशन वो ऐड कर दें। वहीं हो ये भी सकता है कि ब्लड लाइन रोमन रेंस और कॉडी रूट्स पर अटैक करे तो फाइट बैक करते हुए रोमन रेंस और कॉडी रूट्स ब्लड लाइन पे बुरी तरह से अटैक करके उन्हें रिंग से खदेड़ दें। वहीं एक बार फिर से रोमन रेंस और कॉडी रूट्स एक दूसरे पे कुछ हीटेड कमेंट वगैरह कर सकते हैं आने वाले स्मैकडाउन के एपिसोड में। नेक्स्ट बात कर लेते हैं जे ऊसो के बारे में। क्या जे ऊसो का इंटरकॉन्टिनेंटल टाइटल रन बहुत छोटा होने वाला है? इस तरह की चीज़ें निकलकर सामने आ रही हैं। जैसा कि रिसेंट के रॉ के एपिसोड में जे ऊसो ने WWE हिस्ट्री में फर्स्ट टाइम सिंगल चैंपियनशिप जीती है। टाइटल जीतते ही थोड़ी देर बाद ही इस तरह की रिपोर्ट सामने आई कि उनका टाइटल रन ये काफ़ी छोटा होगा। अब होगा या नहीं होगा उसके बारे में ही बात करेंगे। देखिए, हो सकता है कि WWE ने जल्दबाजी में इंटरकॉन्टिनेंटल टाइटल जे ऊसो को दिया हो। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि सर्वाइवर सीरीज नज़दीक है और चांसेस ऐसे हैं कि जे ऊसो रोमन रेंस को ज्वाइन करेंगे सोलो सिकोआ वाली ब्लड लाइन के खिलाफ वॉर गेम्स में। अब अगर ऐसा होता है तो चांसेस ऐसे भी होंगे कि जे और जिम्मी ऊसो फिर से टैग टीम में दिखना शुरू हो जाएं वॉर गेम्स के बाद। अब WWE ने जे ऊसो को सिंगल रन इसलिए दिया था ताकि वो कुछ बड़ा करें। वो बात अलग है कि ऐसा नहीं हो पाया और टाइटल उनके नाम अब तक नहीं आया था, इसलिए WWE ने सोचा होगा कि अब सर्वाइवर सीरीज में टाइम बचा नहीं है, जे ऊसो का सिंगल रन शायद WWE एंड करने वाली हो, ख़त्म होने वाला हो, उससे पहले एक बार जे ऊसो को सिंगल टाइटल तो जितवा ही देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी सालों बाद जे ऊसो सिंगल रन में दिखाई दिए थे। अब कब दिखाई देंगे सिंगल रन में, इस बात का कोई आइडिया नहीं है।
इसलिए ये एक वजह हो सकती है कि जे ऊसो सर्वाइवर सीरीज से पहले ही टाइटल हार जाएं और जाके रोमन रेंस को ज्वाइन करें। या ये भी हो सकता है कि जे ऊसो रोमन रेंस को ज्वाइन करें एज इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियन, फिर सर्वाइवर सीरीज के बाद रॉ पर सिंगल रन कंटिन्यू करें। It means जे और जिम्मी हाल फिलहाल टैग टीम में नहीं दिखाई देंगे फिर अगर ऐसा होता है। अब देखते हैं क्या होता है क्या नहीं, ये तो खैर आने वाला टाइम ही बताएगा। तो फ्रेंड ये थी wwe से रिलेटेड कुछ इंटरेस्टिंग अपडेट्स। उम्मीद है वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। यहाँ तक देखिए और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा तो लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलता हूँ जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.